हेलो फ्रेंड्स, Social Science के अपनी लास्ट वीडियो में हमने पर्यावरण प्रदूषण के बारे में पढ़ा। हम अपने आज के वीडियो में बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ की। देखिए, Social Science में आपकी ज्योग्राफी और हिस्ट्री कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। अब सिविक्स के और थोड़े से आपके इकोनॉमिक्स के चैप्टर बचे हैं तो उन्हें भी हम कंप्लीट करेंगे और ये कंप्लीट हो जाएगा Social Science आपका, ठीक है। तो आज हम जान लेते हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ किसे कहते हैं, इसकी स्थापना क्यों की गई, क्या कार्य हैं इसके, ठीक है, कौन-कौन से अंग हैं, तो ये आज के वीडियो में हमें देखना है। तो जान लेते हैं, यह राष्ट्र संपन्न राष्ट्रों का संगठन है जो विश्व शांति के लिए प्रयास करने, सभी राष्ट्रों के मध्य मैत्री को बढ़ावा देने और आर्थिक सामाजिक प्रगति को समर्थन देने के लिए स्वेच्छा से संयुक्त राष्ट्र में शामिल होते हैं। इस संगठन का औपचारिक गठन जो है वो 24 अक्टूबर 1945 को हुआ। उस समय इक्यावन देश इसके सदस्य थे। वर्तमान में यूएन के एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं। इसे कभी-कभी राष्ट्रों की संसद भी कहा जाता है, ठीक है। तो देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ क्या है, तो जो संपन्न राष्ट्र है उनका एक संगठन है संयुक्त राष्ट्र, ठीक है। ये क्या कार्य करते हैं, तो विश्व शांति के लिए प्रयास करते हैं कि विश्व में शांति बनी रहे, जितने भी देश हैं वो शांति से रहें, आपस में व्यापार करें, ठीक है, मिलजुल कर रहें, युद्ध की सिचुएशन ना आए, तो ये सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं, ठीक है। सभी राष्ट्रों के मध्य मैत्री को बढ़ावा देने, ठीक है, तो मैत्री की भावना उत्पन्न हो, ठीक है, एक दूसरे के दुश्मन ना रहें, तो इस चीज़ का प्रयास करते हैं। और आर्थिक सामाजिक प्रगति को समर्थन देने के लिए स्वेच्छा से संयुक्त राष्ट्र में शामिल होते हैं, ठीक है। तो आर्थिक और सामाजिक प्रगति हो सभी की, क्योंकि अगर हम एक देश से दूसरे देश में व्यापार करेंगे, आना जाना हमारा रहेगा, तो वो देश भी कमाएगा, हम भी कमाएँगे, ठीक है। तो आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से प्रगति होगी हमारी, तो इसका ये ध्यान रखते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ, ठीक है। और इसका गठन कब हुआ था, 24 अक्टूबर 1945 को इसका गठन हुआ था। और जब इसका गठन हुआ था तो इक्यावन देश इसके सदस्य थे। लेकिन अगर हम आज के समय की बात करें तो उसमें एक सौ तिरानवे देश जो हैं वो इसके सदस्य हैं, ठीक है। और इसे कभी-कभी क्या कहा जाता है, तो राष्ट्रों की संसद भी कहा जाता है कि कई सारे राष्ट्र इसमें शामिल होते हैं तो उनकी संसद इसे कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखना कि ये संपन्न राष्ट्रों का संगठन है जो विश्व शांति के लिए प्रयास करने, सभी राष्ट्रों के मध्य मैत्री को बढ़ावा देने और आर्थिक सामाजिक प्रगति को समर्थन देने के लिए स्वेच्छा से संयुक्त राष्ट्र में शामिल होते हैं, ठीक है। इसका औपचारिक गठन हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को। उस समय इक्का-, इक्यावन देश जो थे वो इसके सदस्य थे, लेकिन वर्तमान में एक सौ तिरानवे देश हैं और इसे कभी-कभी राष्ट्रों की संसद भी कहा जाता है। यूएन के उद्देश्य देख लेते हैं कि उद्देश्य क्या होते हैं। तो पहला है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा की व्यवस्था करना, ठीक है, कि विश्व में शांति बनी रहे, सुरक्षा बनी रहे, ठीक है, तो इसकी व्यवस्था करना यूएन का उद्देश्य है। दूसरा है कि आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तथा मानवीय समस्याओं का निराकरण करने के लिए सहयोग प्राप्त करना, ठीक है। तो बहुत सारी समस्याएँ किसी भी देश के सामने आ सकती हैं तो उनका समाधान करना, ठीक है, उसे सुरक्षा प्रोवाइड कराना, बहुत सारी चीज़ें। तो ये सारे यूएन के उद्देश्य हैं कि आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक या मानवीय समस्याएँ हैं उनका निराकरण करने के लिए सहयोग प्राप्त करना। तीसरा है कि राष्ट्रों के मध्य मैत्रीपूर्ण संबंधों को विकसित करना, ठीक है। कई सारे राष्ट्र हैं जो आपस में लड़ते रहते हैं, तो उनके मध्य में मैत्रीपूर्ण संबंध को विकसित कैसे किया जा सकता है, तो ये यूएन का कार्य है। फोर्थ है कि समस्त मानव जाति के अधिकारों का सम्मान करना, कि जितने भी मानव जाति हैं उनके जो भी अधिकार हैं उनका सम्मान करना, ठीक है, चाहे वो चिल्ड्रंस एक्ट हो, चाहे वो वुमेन्स के लिए कोई भी एक्ट बनाओ, तो उसका सम्मान करना कि सभी के लिए कार्य करता है।
ठीक है, तो ये सारे यूएन के उद्देश्य हैं, यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ के ये उद्देश्य हैं। अब हम इसके अंग पढ़ लेते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, संयुक्त राष्ट्र संघ के अंग जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रख लेना, अच्छे से पढ़ लेना। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं, तो छह अंग होते हैं। ठीक है, इन सभी के बारे में हमें पढ़ना है। तो पहला अंग आता है आपका सुरक्षा परिषद। ठीक है, इस निकाय की प्रमुख जिम्मेदारी अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखना है। ठीक है, सुरक्षा परिषद का काम क्या होता है, जो इसका अंग है संयुक्त राष्ट्र संघ का, तो इसका कार्य होता है कि इसकी प्रमुख जिम्मेदारी होती है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखना। ठीक है, कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या है कि शांति एवं सुरक्षा बनाए रखना है, इसके लिए ये जिम्मेदार है। और क्या है, यह जिम्मेदार है कि शांति संबंधी मिशन कब और कहाँ आयोजित किया जाए। ठीक है, तो शांति संबंधी जो मिशन है वो कहाँ पर आयोजित किया जाए या कब आयोजित किया जाए, तो ये सुरक्षा परिषद का कार्य है। ठीक है, तो पहला अंग ये हो गया। दूसरा आपका जो अंग आता है वो आता है महासभा। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ का जो दूसरा अंग है वो है महासभा। यूएन में विचार विमर्श के लिए प्रमुख अंग है। ठीक है, तो यूएन में जो विचार विमर्श करते हैं तो उसका प्रमुख जो अंग है वो महासभा कहलाता है और संगठन के सभी सदस्य इसमें शामिल होते हैं। ठीक है, जितने भी संगठन है उसके जितने भी सदस्य हैं वो इसी में शामिल होते हैं। आपने देखा नहीं, बैठक होती है, विचार विमर्श होते हैं, किसी मुद्दे पर बातचीत होती है, तो वो महासभा कहलाती है। तो यूएन में विचार विमर्श के लिए प्रमुख अंग है और संगठन के सभी सदस्य इसमें शामिल होते हैं। महासभा संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अंतर्गत उठने वाले किसी भी विषय पर चर्चा कर सकती है। इसकी वार्षिक बैठक जो है वो सितंबर में होती है। ठीक है, तो अगर महासभा की हम बात करें तो महासभा संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अंतर्गत उठने वाले किसी भी विषय पर चर्चा कर सकती है। ठीक है, इनका जो घोषणा पत्र उसमें किसी भी टॉपिक पर यह चर्चा कर सकती है महासभा। और इसकी बैठक कब होती है, तो प्रत्येक वर्ष सितंबर में इसकी बैठक होती है। ठीक है, वार्षिक बैठक होती है वो सितंबर में होती है, हो चुकी होगी इस बार। ठीक है, तो महासभा के बारे में क्या है कि यूएन में विचार विमर्श के लिए एक प्रमुख अंग है और संगठन के सभी सदस्य इसमें भाग लेते हैं, शामिल होते हैं। महासभा जो है वो संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अंतर्गत उठने वाले किसी भी विषय पर चर्चा कर सकती है और इसकी वार्षिक बैठक कब होती है, तो सितंबर में होती है। अब जो तीसरा अंग है वो है आर्थिक और सामाजिक परिषद। ठीक है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, इसके बारे में देख लेते हैं। इस परिषद में महासभा द्वारा निर्वाचित चौवन सदस्य होते हैं जिनका कार्यकाल तीन वर्ष का होता है। परिषद के एक तिहाई सदस्य प्रतिवर्ष पदमुक्त होते रहते हैं। ठीक है, जैसे अपने राज्यसभा में होते रहते हैं वैसे इसमें भी है कि इसमें परिषद में क्या होता है कि महासभा द्वारा निर्वाचित चौवन सदस्य होते हैं। ठीक है, महासभा निर्वाचित करती है, उसके चौवन सदस्य इसमें शामिल होते हैं जिनका कार्यकाल कितना होगा, तो सिर्फ तीन वर्ष का होगा। प्रत्येक एक तिहाई सदस्य जो होते हैं वो प्रतिवर्ष पदमुक्त होते रहते हैं, जिसमें एक तिहाई जो होगा हर साल रिटायर होते रहेंगे। इनकी एक वर्ष में कम से कम दो बैठकें अवश्य होती हैं। ठीक है, तो आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की एक साल में दो बैठकें होती हैं और इसकी स्थापना का उद्देश्य क्या है कि पिछड़े हुए राष्ट्रों को आर्थिक एवं सामाजिक, सांस्कृतिक, शैक्षिक तथा स्वास्थ्य में प्रगति के लिए सहायता देना। ठीक है, तो इसका जो प्रमुख उद्देश्य यही है कि जो भी देश पिछड़े हुए हैं, जो भी राष्ट्र पिछड़े हुए हैं, उन्हें आर्थिक सामाजिक सहायता देना, सांस्कृतिक, शैक्षिक और स्वास्थ्य प्रगति में सहायता देना। ठीक है, तो ये आर्थिक एवं सामाजिक परिषद का कार्य है। तो ठीक है, नाम से भी पता चल रहा है कि आर्थिक एवं सामाजिक रूप से ये सहायता देते हैं किसी भी पिछड़े हुए राष्ट्र को।
जैसे पाकिस्तान है, ये तो बहुत ज़्यादा पिछड़ा है, ठीक है, तो इसे सहायता मिलती रहती है। और इसका प्रमुख कार्य संपूर्ण विश्व की आर्थिक, सामाजिक, शिक्षा, स्वास्थ्य, विज्ञान, कला आदि के क्षेत्र से ज्ञान प्राप्त करके महासभा को सूचित करना है, ठीक है। तो इसका संपूर्ण कार्य क्या होता है, प्रमुख कार्य क्या होता है कि जितना भी विश्व है उसकी आर्थिक, सामाजिक, शिक्षा, स्वास्थ्य, विज्ञान, कला आदि के क्षेत्र से ज्ञान प्राप्त करना और उसकी जानकारी किसे देना, महासभा को देना, क्योंकि महासभा विचार विमर्श करती है, ठीक है। तो सारी जानकारी ये कलेक्ट करता है और महासभा को सूचित करता है। अब जो चौथा अंग है वो है न्याय परिषद, ठीक है। न्यास परिषद है, ये न्याय परिषद नहीं है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। इसे कहते हैं ट्रस्टीशिप काउंसिल, ठीक है। तो न्यास परिषद क्या है, इसमें बारह सदस्य होते हैं, ठीक है। न्यास परिषद में बारह सदस्य हैं, जिनमें चार प्रबंधकर्ता देश हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, अमेरिका और ब्रिटेन आ जाता है, चार प्रबंधकर्ता देश में, ठीक है। तीन सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं तथा पांच निर्वासित सदस्य हैं, ठीक है। अगर हम बात करें न्यास परिषद की तो इसमें टोटल बारह सदस्य होते हैं, जिसमें चार जो होते हैं वो प्रबंधकर्ता देश होते हैं। और प्रबंधकर्ता देश कौन कौन से हैं, तो ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, अमेरिका और ब्रिटेन, ये चार जो हैं वो प्रबंधकर्ता देश हैं। और तीन जो है वो सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं, ठीक है। जो तीन हैं वो क्या है, सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं और पांच निर्वासित सदस्य हैं।
पाँच।
इसका उद्देश्य क्या होता है, तो इसका उद्देश्य संबंधित प्रदेशों का शासन प्रबंध करने वाले राष्ट्रों के कार्यकलापों की जांच करना और उन पर नियंत्रण करना, ठीक है। तो इसका उद्देश्य यही है कि जो संबंधित प्रदेश हैं उनके शासन प्रबंध करने वाले जो राष्ट्र हैं उनके क्रियाकलापों की जांच करना और उन पर नियंत्रण करना, उन पर कंट्रोल करना, ठीक है, कि सही से कार्य हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। जो पांचवा अंग है वो है आपका अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, ठीक है, जो हेग में स्थित है आपका, ये चीज़ याद रखना। इसे कहते हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय भी होता है कि अगर मान लीजिए किसी दो देशों के बीच में कोई मसला हो जाता है, ठीक है, किसी टॉपिक के ऊपर या किसी नदी के ऊपर या किसी और चीज़ के ऊपर, तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जाना पड़ता है, ठीक है, वही सब समस्या सुलझाता है, ठीक है। तो इस संयुक्त राष्ट्र संघ का ये प्रमुख न्यायिक अंग है, ठीक है। यूएन का ये क्या है, ये प्रमुख न्यायिक अंग है। इस विश्व न्यायालय में पंद्रह न्यायाधीश होते हैं, ठीक है। तो अगर हम विश्व न्यायालय न्यायाधीश की बात करें, न्यायालय की बात करें, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की बात करें, तो उसमें टोटल पंद्रह न्यायाधीश होते हैं, जो पंद्रह अलग अलग देशों से आते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि किसी एक ही देश के बैठ जाएं तो वो अपने दस के देश के पक्ष में बोलेगा, तो ऐसा नहीं होता है। पंद्रह देशों के पंद्रह न्यायाधीश होते हैं, जिनका चुनाव जो होता है वो महासभा और सुरक्षा परिषद करती है, ठीक है। इनका चुनाव कैसे होता है, तो महासभा या सुरक्षा परिषद जो होती है वो इनका चुनाव करती है, ठीक है। आईसीजे जो होता है वो हेग में स्थित है, ठीक है। आईसीजे इसे कहते हैं इंग्लिश में, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। और ये कहाँ पर स्थित है, तो हेग में स्थित है, ठीक है। तो ये पांचवा अंग हो गया। अब जो लास्ट अंग है वो है आपका सचिवालय, ठीक है, इसके बारे में जान लेते हैं। संघ का प्रशासनिक अंग है, सचिवालय जो होता है वो संघ का प्रशासनिक अंग होता है, यानी कि यूएन का ये प्रशासनिक अंग है। इसका जो प्रमुख अधिकारी होता है वो महासचिव कहलाता है, ठीक है। सचिवालय का जो प्रमुख अधिकारी होगा उसे क्या कहेंगे, महासचिव कहेंगे। इसकी नियुक्ति पाँच वर्ष की होती है, ठीक है, पाँच वर्ष के लिए नियुक्त किया जाता है। इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, तो न्यूयॉर्क में स्थित है। ये क्वेश्चन बनेगा कि सचिवालय का जो मुख्य सचिव होता है, मुख्य अधिकारी होता है, महासचिव, इसका न्यायालय कहाँ पर स्थित है? तो ये न्यूयॉर्क में स्थित है, ठीक है, एक नंबर में आपके दिया गया किताब में। सचिवालय के आठ विभाग होते हैं। महासचिव की नियुक्ति सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा करती है, ठीक है। तो इसकी सिफारिश कौन करेगा महासचिव के लिए? तो सुरक्षा परिषद सिफारिश करेगी और नियुक्ति कौन करेगा? तो वो महासभा करेगी, ठीक है। इसका कार्य यूएन के कार्यों की रिपोर्ट तैयार कर प्रतिवर्ष महासभा को प्रस्तुत करना है, ठीक है। यूएन के जो भी कार्य होते हैं उसकी रिपोर्ट तैयार करता है ये, ठीक है, और उसकी जानकारी कैसे देता है? महासभा को देता है, महासभा के सामने वो उस रिपोर्ट को प्रस्तुत करता है। तो ये सचिवालय का कार्य हो गया, ठीक है। तो ये छह अंग हैं यूएन के, ठीक है, इनके बारे में आपको पढ़ना है। पहले तो हेडिंग याद रख लेना, अगर मान लिया उसके अंदर ना भी लिखना आया आपको तो कम से कम हेडिंग्स तो आप लिख ही सकते हैं, ठीक है। टीचर हो सकता है खाली हेडिंग ही देखे कि आपने सही से लिखे हैं सारे अंक के नहीं लिखे, तो अच्छे से हेडिंग से याद कर लेना कि छह अंक कौन कौन से हैं, ठीक है। और सचिवालय जो है वो प्रशासनिक अंग है इसका, प्रमुख अधिकारी जो होता है वो महासचिव कहलाता है। इसकी नियुक्ति जो होती है वो पाँच वर्ष के लिए होती है, इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है और सचिवालय के आठ विभाग होते हैं, ठीक है। इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा इसकी नियुक्ति करती है और इसके कार्य जो होते हैं वो यूएन के कार्यों की ये रिपोर्ट तैयार करता है और प्रतिवर्ष महासभा को ये प्रस्तुत करता है उसे, ठीक है। तो इतना हो गया छह अंगों के बारे में। अब एक नंबर में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है, ठीक है। अस्थायी भी पूछ सकता है, स्थायी भी पूछ सकता है। तो याद रखना कि पांच स्थायी देश होते हैं और दस अस्थायी सदस्य होते हैं, ठीक है, ठीक है। तो पांच स्थायी देश जो हैं वो इसके सदस्य होंगे और दस जो है अस्थायी अध्यक्ष होते हैं जो दस देशों को करता है। जो इंडिया है वो भी अस्थायी देशों में आता है, ठीक है, अस्थायी सदस्य है इंडिया जो है, ठीक है। UNO के सचिव का नाम पूछ सकता है कि इस समय वर्तमान में UNO के सचिव कौन है, तो एंटोनियो गुटेरेस जो है वो इस समय वर्तमान में UNO के सचिव हैं, ठीक है। इनका नाम याद रखना कि UNO के सचिव कौन है वर्तमान समय में, तो एंटोनियो गुटेरेस जो है वो UNO के सचिव हैं। और सुरक्षा परिषद में पांच स्थायी देश होते हैं या पांच स्थायी सदस्य होते हैं और दस जो होते हैं वो अस्थायी सदस्य होते हैं, ठीक है, जिसमें भारत भी आता है। तो इस वीडियो में इतना ही है। UNO के बारे में हमने जितनी भी जानकारी थी पढ़ ली है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.